नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मंगल। Lachung में एक रात गुजारने के बाद अब हमारा सफर शुरू हो चुका है युमथांग वैली की ओर। युमथांग वैली में वैसे तो रोडोडेंड्रॉन के फ्लावर का सीजन खत्म हो चुका है, मगर फिर भी यहाँ का मौसम, यहाँ की वादियाँ और पेड़ पौधे, नदी, ये सब देखने लायक है। पहाड़ों पर से बादल इस तरीके से एकदम नीचे आपको दिखाई देते हैं, आप उन्हें महसूस तक कर सकते हो। इस तरीके का मौसम यहाँ पर हर जगह आपको देखने के लिए मिलेगा। भगवान ने North Sikkim को इतनी नैसर्गिक खूबसूरती से नवाजा है कि शायद ही कोई हमारे देश का स्टेट होगा। आप दुनिया में कहीं भी घूम के आइए, मगर Sikkim के खूबसूरती के आगे सब फेल है। ये सामने आप जो गुलाबी रंग के फ्लावर्स देख रहे हैं, ये मोनेस्ट्री में जो आप एक खुशबू आती है जब धूप जलाई जाती है तो उस फ्लावर की खुशबू है ये। बेसिकली इन्हें धूप के तौर पे काट के इसे इस्तेमाल किया जाता है, मगर यहाँ पर इनको तोड़ना बैन है, पूरी तरीके से बैन है। इस वैली में रोडोडेंड्रॉन की करीब अट्ठाईस से भी ज़्यादा वैरायटियाँ मिलती हैं और जब सीज़न होता है तो पूरा लाल, गुलाबी, पीला, सफ़ेद, इस तरीके से ये पूरा पहाड़ और आसपास का नज़ारा होता है। सामने देखिए ग्लेशियर्स कितना खूबसूरत है, इससे तो नज़र ही नहीं हट रही थी। और ये ऐसे लग रहा था ये जो बादल हैं ये कहीं और दूर दूर कहीं और जा रहे हैं और वहां जाके ये बारिश बरसाने वाले हैं। बहुत सुंदर नज़ारा है ये। मेरी नज़र इस ग्लेशियर की खूबसूरती से हटी नहीं रही थी। इसका वर्णन करना भी मेरे लिए नामुमकिन था, क्योंकि अक्सर हमारा जो कैमरे के लेंसेज होती हैं वो ये नज़ारे एक्चुअली वैसे ही नहीं दिखा पाते जैसे कि हमारी आंखें देख रही होती हैं। हमारी आंखों को वाइड एंगल की ज़रूरत नहीं होती, मगर कैमरा से हमें लेफ्ट राइट ऐसे एंगल दिखा के आपको वाइड का एक इफेक्ट देना पड़ता है या वाइड एंगल लगाना पड़ता है। ये सामने जो आप रास्ता देख रहे हैं इस खाई के बीच में से, वहीं से हम घूमते इस रास्ते से आए हैं और हम इस सामने वाले जो रास्ते को देख रहे हैं वहां से जाएंगे ZERO POINT की ओर।
तो ये सामने दो पहाड़ों के बीच में जो सामने आपको एक बड़ा सा पहाड़ दिख रहा है, इसे कहते हैं पेंसिल हिल, और इसके और आगे जाने के बाद आता है पुनेरी हिल, और वहीं से आगे से चाइना एक्चुअली शुरू हो जाता है, चाइना दिखाई देता है। हम ये कह सकते हैं कि North Sikkim की ओर से चाइना हमें दो जगह से जोड़ता है, एक Gurudongmar मार्ग से और दूसरा यहाँ से, मतलब युमथांग वैली के थोड़े से आगे जाने के बाद ये जो ZERO POINT है वहाँ से आगे से जोड़ता है। बेसिकली जो ईस्ट और वेस्ट Sikkim से North Sikkim को जोड़ने वाले रास्ते हैं, यानी पेलिंग और गैंगटॉक से, यहाँ पर टूरिस्ट मूवमेंट बिल्कुल भी रोक दी गई है, वहाँ से पासेस नहीं दिए जा रहे हैं, लिमिटेड पासेस दिए जाते हैं, क्योंकि मानसून की शुरुआत हो चुकी है और ज़्यादातर वेस्ट और North Sikkim में बहुत ज़्यादा लैंडस्लाइडिंग्स हो रही हैं। Gurudongmar मार्ग के यहाँ पर एक टनल था, वो टनल भी बंद हो चुका था। यहाँ तक कि कई इलाकों में जब हम भी आ रहे थे तो हमें भी बहुत परेशानियाँ हुई। हम खुशनसीब थे कि मिलिट्री के ट्रक्स हमारे आगे थे तो वो अपना रास्ता बना रहे थे और साथ में हमें भी रास्ता मिल रहा था।
हम अब ZERO POINT से वापस लौट रहे हैं युमथांग वैली Lachung की ओर, और रास्ते में हमें ये खूबसूरत रास्ता दिखाई दिया जो जिगजैग जिगजैग है, आप देखिए किस तरीके से, और देखने में इतना खूबसूरत लग रहा था, बादल जा रहे हैं एक तरीके से और ये रास्ता। फिर मुझे लगा कि आपको लोगों को एक video दिखाना चाहिए। और ये सामने जो वैली है यही जाती है युमथांग की ओर, और ये ऊपर का पहाड़ देखिए, क्या बादल है इस पर, खूबसूरत एकदम। यहाँ अक्सर आपको ना बादल ऐसे नीचे आपके पास हैं दिखाई देगा, और थोड़ा सा धूप भी पा जाती है तो ये रास्ता जो है ना इतना चमकता है, सफ़ेद है बीच में। तो अब हम लौट चले हैं Lachung की ओर। ये ब्रिज मुझे बहुत अच्छा लगा था, वो दीदी जा रही थी, मैंने हाई किया उनको, उन्होंने भी किया। यहाँ की खूबसूरती बहुत ही लाजवाब है, एकदम अलग लगता है। और यहाँ पर जब ठंडी होती है तो पूरा बर्फ छा जाता है। अगस्त वगैरह मंथ में यहाँ पर आके यहाँ का मज़ा लेना बहुत अच्छा होगा। आप यदि आना चाहें तो ऐसे ही कुछ प्लान करके ज़रूर आइए। Thank you very much.